Welcome to Droanacharya IAS YouTube channel. This is our daily newspaper video. So आज है ट्वेल्थ ऑफ जनवरी, तो चलिए देखते हैं कि आज के हमारे The Hindu newspaper में वो ऐसे कौन-कौन से आर्टिकल्स हैं जो हमारी UPSC प्रिपरेशन पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट हैं और जिन्हें हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। वेल, आज हम सबसे पहले बात करेंगे इंडिया के डायरेक्ट टैक्स कलेक्शन के बारे में, बिकॉज इंडिया का जो सेट टारगेट है इस फाइनेंशियल ईयर के लिए, तो अभी तक as of tenth of January 80% वो टारगेट कंप्लीट हो चुका है, डायरेक्ट टैक्स कलेक्शन 80% हो चुकी है। तो इसकी डिटेल्स हम यहाँ पे देखेंगे। And then we gonna talk about genetically modified mustard, क्योंकि इसे लेकर सुप्रीम कोर्ट ने रिसेंटली सेंट्रल गवर्नमेंट से कुछ क्वेश्चंस किए हैं कि किस स्टेज पे हमारे पास एक टेक्निकल एक्सपर्ट कमेटी थी कि उनकी रिकमेंडेशंस के हिसाब से क्या प्रोग्रेस है ऑन जेनेटिकली मॉडिफाइड मस्टर्ड। तो इसकी डिटेल्स हम यहाँ पे देखेंगे। And then we gonna talk about Swachh Survekshan awards. तो जो इंडिया के अंदर क्लीनलीनेस सर्वे होता है, स्वच्छता के बेसिस पे इंडिया के सिटीज़ को और स्टेट्स को यहाँ पे अवार्ड्स दिए जाते हैं, तो 2024 के अवार्ड्स आ गए हैं। लाइक देखते हैं कि इंडिया के वो ऐसे कौन से शहर हैं जो सबसे ज़्यादा स्वच्छ, सबसे ज़्यादा साफ हैं। And then we will talk about India and Maldives relations. देखिए, इसमें काफ़ी ज़्यादा हम देख रहे हैं कि, आ, टर्न्स एंड ट्विस्ट आ रहे हैं। रिसेंटली लक्षद्वीप कंट्रोवर्सी भी चल रही है इंडिया और मालदीव्स के बीच में। ऐसे कौन-कौन से इश्यूज़ हमने आप पिछले कुछ you know हफ्तों में देखे हैं जब से मालदीव्स के अंदर नए प्रेसिडेंट इलेक्ट होते हैं, तो ऐसे कौन-कौन से ऑनगोइंग इश्यूज़ हैं इंडिया और मालदीव्स में जिसकी वजह से हमारे जो रिश्ते हैं वो थोड़े स्ट्रेन होते जा रहे हैं। That will talk about it. And lastly हम बात करेंगे कि 26 जनवरी की जो परेड होती है, रिपब्लिक डे परेड, उसमें जो टैबल्यू आते हैं, जो झांकियाँ वहाँ पे प्रेजेंट की जाती हैं, उन्हें किस तरह सेलेक्ट किया जाता है, वो कौन से प्रोसीजर है, क्या पूरा का पूरा प्रोसेस है जिससे कि ये टैबल्यू सेलेक्ट होते हैं। So these are few topics we are going to discuss in this particular video. So let's begin with it. तो चलिए शुरुआत करेंगे आज हमारे पहले आर्टिकल के साथ। देखिए, ये जो पहला न्यूज़ आर्टिकल है ये इकोनॉमी पर्सपेक्टिव से बहुत इंपॉर्टेंट है। हमें यहाँ से एक ट्रेंड पता चलता है कि इंडिया के अंदर जो डायरेक्ट टैक्स कलेक्शन है वो कितना इंक्रीज हो रहा है और क्या टारगेट रखा गया है। तो as you can see the headline as well, it says that direct tax kitty crosses 80% of the 2023 and 24 target. तो हमारा जो 2023 और 24 फाइनेंशियल ईयर के लिए जो टारगेट रखा गया है, बाय टेंथ ऑफ जनवरी इंडिया का नेट डायरेक्ट टैक्स कलेक्शन 80% उस टारगेट को कंप्लीट कर चुकी है और हमारी कलेक्शन it was around 14.7 lakh crore. हमारी डायरेक्ट टैक्स कलेक्शन जो है वो 14.7 लाख करोड़ पर पहुंच गई है। और अगर हम इसकी ग्रोथ देखें, मतलब अगर हम इसे लास्ट फाइनेंशियल ईयर से कंपेयर करें 2022 और 23 से, तो इसके कंपैरिजन में हमारी ग्रोथ 19.4% की हो गई है। तो हमारी डायरेक्ट टैक्स कलेक्शन 19.4% से सर्ज हुआ है, इंक्रीज हुआ है। ठीक है, इसी के साथ साथ अगर हम ग्रॉस कलेक्शंस देखें, यहाँ पे तो हम नेट की बात कर रहे हैं, अगर हम हमारी ग्रॉस कलेक्शन देखें तो ये तो 17.18 लाख करोड़ से भी ज़्यादा है and again it has raised by 16.77%। ठीक है, आपको नंबर्स याद नहीं रखने, आपने आइडिया याद रखना है कि किस तरह हमारी जो डायरेक्ट टैक्स कलेक्शन है वो लास्ट ईयर के कंपैरिजन में इंक्रीज हो रही है और हम अपना 80% जो टारगेट है उसे अचीव कर चुके हैं। ठीक है, अब इसके अंदर एक ट्रेंड आया है, अक्सर पीटी में ऐसे क्वेश्चंस आपको मिल जाते हैं जिसमें आपसे ट्रेंड पूछ लेते हैं। अब देखो, डायरेक्ट टैक्स कलेक्शन इंक्रीज हुई है, ये हमें पता चल गया। इसमें भी हमारे पास दो इंपॉर्टेंट कंपोनेंट्स होते हैं, एक होता है पर्सनल इनकम टैक्स और दूसरा होता है कॉरपोरेट इनकम टैक्स। याद रखेंगे जो पर्सनल इनकम टैक्स है उसमें बहुत बड़ा सर्ज हुआ है, उसमें बहुत बड़ी ग्रोथ हुई है। Six twenty six point eleven percent का राइज आपको पर्सनल इनकम टैक्स में मिला है और एज कंपेयर टू this जो कॉरपोरेट इनकम टैक्स है वो 8.32% पे ग्रो हुआ है। तो आपसे सीधा सीधा स्टेटमेंट में वो पूछ सकते हैं, ऐसी स्टेटमेंट आ सकती है कि 2023 और 24 के अंदर क्या कॉरपोरेट इनकम टैक्स जो था वो ज़्यादा था as compare to personal income tax? Then the answer is no, क्योंकि हमें क्लियरली दिख रहा है कि पर्सनल इनकम टैक्स 26% के लगभग से जो है वो राइज हुआ है और जो कॉरपोरेट है उसकी जो ग्रोथ रेट है वो 8.32% पे है। ये ट्रेंड आपने याद रखना है, नंबर्स याद नहीं रखने। ठीक है जी। अपार्ट फ्रॉम दिस अगर हम नेट देखें तो जो नेट ग्रोथ है आपके कॉरपोरेट इनकम टैक्स की वो कुछ 12.37% है और पर्सनल इनकम टैक्स की 27% के लगभग है। अगेन सेम ट्रेंड है, पर्सनल इनकम टैक्स ज़्यादा है as compare to corporate income tax. अच्छा, इसी के साथ साथ जो रिफंड्स की अगर हम स्टेज देखें तो रिफंड्स इज़ अराउंड 14.70 लाख करोड़। ठीक है, तो ये एक ट्रेंड आपको पता होना चाहिए। अपार्ट फ्रॉम दिस कुछ बेसिक बातें कि डायरेक्ट टैक्स होता क्या है। देखिए, हालांकि ये जो टॉपिक है टैक्सेशन का, आपके इकोनॉमी का बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, हम उतनी डीपर डिटेल्स में तो नहीं जा सकते इस वीडियो में, लेकिन आपको मैं एक जनरल आइडिया ज़रूर दूंगी ताकि आज जो हम ये वीडियो देख रहे हैं डायरेक्ट टैक्सेस की बात कर रहे हैं तो एक आइडिया हमारे पास हो कि हम किसकी बात कर रहे हैं। देखिए, हमारे पास दो तरह के टैक्सेस होते हैं, डायरेक्ट टैक्सेस और इनडायरेक्ट टैक्सेस, और आज हम बात कर रहे हैं डायरेक्ट टैक्स के बारे में। तो डायरेक्ट टैक्स एक ऐसा टैक्स होता है जिसका इम्पैक्ट और इंसिडेंस सेम कैटेगरी के अंदर फॉल करता है। कहने का मतलब है कि ये ऐसा टैक्स है जो डायरेक्टली कोई ऑर्गेनाइजेशन या फिर इंडिविजुअल, देखिए हम सब अपना इनकम टैक्स भरते हैं तो ये हम डायरेक्टली इसे पे करते हैं, डायरेक्टली इस टैक्स को भरते हैं to the entity which has imposed. हम इनकम टैक्स डिपार्टमेंट में डायरेक्टली अपना टैक्स पे करते हैं, ठीक है। सो जब हम डायरेक्टली अपना टैक्स पे कर रहे हैं टू द एंटिटी जिसने ये टैक्स लगाया है, तो ऐसे टैक्स को डायरेक्ट टैक्स कहा जाता है। हमारे पास ऐसे पांच तरह के डायरेक्ट टैक्सेस हैं। सबसे पहले अगर हम बात करें इनकम टैक्स की, तो आप सबको पता है इंडिविजुअल की एज और उस, उनकी अर्निंग के ऊपर डिपेंड करता है कि वो कितना टैक्स पे करेंगे, इनकम के ऊपर लगने वाला टैक्स। अब देखिए हम यहाँ पे एज की बात इसलिए कर रहे हैं क्योंकि आपने देखा होगा कि हमारी जो एल्डरली पॉपुलेशन है उनको यहाँ पे कुछ रिलैक्सेशंस दी जाती हैं, तो एज और मेनली अर्निंग के बेसिस पे आपका जो टैक्स पे होता है उसे आप इनकम टैक्स कहते हैं। नेक्स्ट हमारे पास आता है वेल्थ टैक्स। अब वेल्थ टैक्स क्या है? अगर आपके पास प्रॉपर्टीज़ हैं, उनकी ओनरशिप और उस प्रॉपर्टी की मार्केट वैल्यू कितनी है, उसके हिसाब से जो टैक्स लगता है that is called as wealth tax. ठीक है, इसको प्रॉपर्टी टैक्स भी बोल देते हैं, लेकिन आप याद रखेंगे कि इसका टेक्निकल नेम क्या है, वेल्थ टैक्स, जो प्रॉपर्टीज़ की ओनरशिप के ऊपर लगता है, उनकी मार्केट वैल्यू के हिसाब से ये टैक्स अप्लाई होता है। नेक्स्ट हमारे पास आता है तीसरे तरह का डायरेक्ट टैक्स जिसको हम कहते हैं एस्टेट टैक्स। अब देखिए estate tax is also called as inheritance tax, और ये किस चीज़ पे पे होता है? जो भी एस्टेट आपको मिली है या फिर जो मनी एक इंडिविजुअल ने आपको दिया है आफ्टर his और हर डेथ, उसके ऊपर जो टैक्स लगता है that is called as estate tax. ठीक है, then आ गया जी आपका कॉरपोरेट टैक्स। अब देखो कॉरपोरेट टैक्स में आपकी डोमेस्टिक कंपनीज आ जाएंगी अपार्ट फ्रॉम शेयर होल्डर्स जो अपना कॉरपोरेट टैक्स पे करते हैं, या फिर कोई भी फॉरेन कॉरपोरेशन जो इंडिया के अंदर अपनी इनकम कर, जनरेट करते हैं, चाहे कोई फॉरेन कंपनी है, फॉरेन कॉरपोरेशन है, लेकिन वो अपनी इनकम इंडिया से जनरेट करते हैं, तो उनको भी इंडिया में कॉरपोरेट टैक्स पे करना होता है। तो बेसिकली यहाँ पे जो भी टेक्निकल सर्विसेज वो सेल कर रहे हैं, जो भी डिविडेंड्स उनको मिल रहे हैं, जो भी रॉयल्टीज़ उनके पास हैं, उनसे जो अर्निंग हो रही है उसके बेसिस पे कॉरपोरेट टैक्स दिया जाता है। और लास्ट हमारा डायरेक्ट टैक्स की कैटेगरी आती है जिसे हम कहते हैं कैपिटल गेन्स टैक्स। अब देखो नाम ही बता रहा है कैपिटल गेन, तो बेसिकली ऐसी इनकम जो किसी एसेट की या फिर इन्वेस्टमेंट की सेलिंग से हुई है, ठीक है, किसी ने कोई बॉन्ड में इन्वेस्ट किया हुआ था, शेयर खरीदे हुए थे, कोई बिजनेस था, उसको सेल करने के बाद जो आपके पास you know income आई है उसके ऊपर जो टैक्स लगता है, इन गेन्स के ऊपर जो टैक्स लगता है उसे कहा जाता है कैपिटल गेन्स टैक्स। ठीक है, तो ये कुछ हमारे पास डायरेक्ट टैक्सेस हैं और इन सबको मिलाकर हमारी जो डायरेक्ट टैक्स कलेक्शन है वो इंक्रीज हुई है।
फाइन, तो आगे बढ़ते हैं। नाउ हमारा जो नेक्स्ट न्यूज़ आर्टिकल है ये बायोटेक्नोलॉजी पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है। जीएस पेपर 3 में आपका बायोटेक्नोलॉजी आ जाता है। So let's read the headline first. It says that Supreme Court question centre on genetically modified mustard. ठीक है, तो सुप्रीम कोर्ट ने गवर्नमेंट को क्वेश्चंस किए हैं related to genetically modified mustard. Question ये है कि हमारा जो जेनेटिक इंजीनियरिंग अप्रेजल कमेटी है जीईएसी, उन्होंने उनको कुछ रिपोर्ट्स दिए गए थे। हमारे सुप्रीम कोर्ट ने एक टेक्निकल एक्सपर्ट कमेटी जो है वो अपॉइंट की थी, जिसमें ये देखा गया कि जो जेनेटिकली मॉडिफाइड मस्टर्ड है इसकी बायोसेफ्टी को यहाँ पे एक्सेस किया गया कि इससे पहले कि जीएम मस्टर्ड को एनवायरनमेंट में रिलीज़ किया जाए, इसके बायोसेफ्टी पैरामीटर्स को आप देखिए, और इसके लिए एक technical expert committee Supreme Court ने अपॉइंट की थी। अब क्वेश्चन सेंटर से ये पूछा गया है कि हमारे पास जेनेटिक इंजीनियरिंग अप्रेजल कमेटी है कि क्या वो उन रिपोर्ट्स को कंसिडर कर रहे हैं या नहीं, और किस लेवल पे ये प्रोग्रेस पहुंची है। ठीक है, अब देखें यहाँ से हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाती हैं दो चीज़ें। सबसे पहले हमें पता होना चाहिए that genetically modified crops होती क्या है, what are GM crops. ठीक है, फिर हम देखेंगे कि जेनेटिकली मॉडिफाइड मस्टर्ड के अंदर क्या फीचर्स हैं, एंड then ये जो इंपॉर्टेंट बॉडी की यहाँ पे बात हुई है which is जीईएसी, इसकी भी हम डिस्कशन करेंगे। तो क्विकली अगर हम बात करें कि जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स हैं क्या, so as we all know, कोई भी ऐसा प्लांट, क्रॉप की बात हो रही है इसलिए हम प्लांट की बात करेंगे, कोई भी ऐसा प्लांट जिसके जीन्स को आर्टिफिशियली मॉडिफाई किया गया हो, जिनके जीन्स को आर्टिफिशियली मॉडिफाई किया हो, किया हो, या फिर किसी और ऑर्गेनिज्म से कोई जेनेटिक मटेरियल उन, उस, उस प्रॉपर, उस ऑर्गेनिज्म में इंसर्ट किया गया हो ताकि उनमें कुछ नई प्रॉपर्टीज़ आ सकें। कैसी प्रॉपर्टीज़ आ सकें? या तो हमारी कोशिश है कि इस पर्टिकुलर क्रॉप की, इस पर्टिकुलर प्लांट की जो यील्ड है वो इंक्रीज़ हो जाए, या फिर ये हर्बिसाइड रेजिस्टेंस हो जाए, इनके अंदर आ जाए, डिजीजेस से ये बच जाए, ड्रॉट के केसेस में ड्रॉट रेजिस्टेंस आ जाए, न्यूट्रिशनल वैल्यू इंप्रूव हो जाए। तो मतलब किसी भी तरह की प्रॉपर्टी को चेंज करने के लिए, नई प्रॉपर्टी डालने के लिए अगर किसी और ऑर्गेनिज्म का जेनेटिक मटेरियल से जो जीन्स है उसको मॉडिफाई किया जाता है तो ऐसी क्रॉप्स को कहा जाता है GM crops, genetically modified crops. ठीक है, अभी तक इंडिया में सिर्फ और सिर्फ एक जीएम क्रॉप को कमर्शियल कल्टीवेशन का अप्रूवल मिला है, which is your BT cotton. अभी तक सिर्फ एक को मिला है, लेकिन बहुत जल्द हमारा जो जेनेटिक इंजीनियरिंग अप्रेजल कमेटी है जीईएसी, इसने ये रेकमेंड किया है कि अब जीएम मस्टर्ड जो है इसको भी कमर्शियल यूज़ पे लाना चाहिए। ठीक है, अब जीएम मस्टर्ड है क्या? आप जब इसकी डिटेल्स देखते हैं तो हमारे पास जीएम मस्टर्ड बेसिकली इसका जो वेरिएंट है, जो इस इसका नाम जो है that is D M H eleven. ठीक है, ये एक इंडिजीनियसली डेवलप्ड ट्रांसजेनिक मस्टर्ड है। इंडिया में ही इस ट्रांसजेनिक, ट्रांसजेनिक मतलब डिफरेंट डिफरेंट दो अलग अलग चीज़ों से जीन्स लिए गए हैं। इसमें बेसिकली क्या चेंजेस लाए गए हैं, ये जो मस्टर्ड है ये हर्बिसाइड टॉलरेंट है, याद रखेंगे। इसकी न्यूट्रिशनल वैल्यू नहीं बढ़ाई गई, इसको ड्रॉट रेजिस्टेंट नहीं बनाया गया, इसकी यील्ड नहीं बढ़ाई गई। किस चीज़ पे फोकस किया गया है कि ये जो मस्टर्ड की क्रॉप होगी ये हर्बिसाइड टॉलरेंट होगी। ठीक है, अब इसमें क्या किया गया है, दो हमारे पास वैरायटीज़ हैं जिनको क्रॉस किया गया है। एक तो इंडिया की मस्टर्ड वैरायटी जिसको वरुणा कहते हैं, और दूसरी है यूरोपियन, ईस्ट यूरोपियन वैरायटी जिसे कहा जाता है अर्ली हीरा टू मस्टर्ड। तो वरुणा और अर्ली हीरा टू मस्टर्ड के बीच में क्रॉस करके जीएम मस्टर्ड बनाई गई है। इसी के साथ साथ इसमें दो एलियन जीन्स भी हैं, बार्नेज एंड you know बारस्टार। इसे हमारे सॉइल के बैक्टीरिया से आइसोलेट किया जाता है। हमारे पास एक बैक्टीरिया है बैसिलस अमाइलोलिक्यूफेसियंस, इससे इस जो एलियन जीन्स हैं इनको एक्सट्रैक्ट किया जाता है। बेसिकली इससे क्या होगा कि जो ब्रीडिंग है इस मस्टर्ड हाइब्रिड की, ये एक हाई यील्डिंग कमर्शियल ब्रीड बन पाएगी। तो इसके लिए ये दो एलियन जीन्स यहाँ पे डाले गए हैं। जो बार्नेज है वो आपको वरुणा में मिलता है। वरुणा कौन है? इंडिया वाली मस्टर्ड। ठीक है, इससे क्या होता है, ये एक टेम्परेरी स्टेरिलिटी ले आता है मस्टर्ड में, जिसकी वजह से वो जो मस्टर्ड है वो नेचुरली सेल्फ पॉलिनेट नहीं कर पाती। तो इसके लिए क्या किया गया है, जो आपकी यूरोप वाली हीरा ब्लॉक है, हीरा से ब्रास्टर्स को लेकर आया जाता है, जिससे कि ये जो प्रॉपर्टी है बार्नेस की कि वो सेल्फ पॉलिनेट नहीं कर पाता, इसको ब्लॉक किया जा सके और जो सीड्स हैं वो प्रोड्यूस हो सके। ठीक है, एंड uh, अगर इसकी यील्ड भी देखा जाए तो भी देखा जाता है कि जो D D M H eleven है ये ट्वेंटी एट परसेंट इसकी यील्ड ज़्यादा है, और uh, अगर हम थर्टी सेवन परसेंट देखा जाए तो जोनल चेक्स के कंपैरिजन में ये ज़्यादा आता है। तो इसीलिए जी ई ए सी ने ये क्लेम किया है और अप्रूव किया है कि इसे कमर्शियल लेवल पे यूज़ करना चाहिए। ठीक है, नाउ लास्टली ये पता होना चाहिए कि जी ई ए सी है क्या। देखिए, जब भी आप बायोटेक की बात करते हैं, जी एम क्रॉप्स की बात करते हैं, तो आपकी जेनेटिक इंजीनियरिंग अप्रेजल कमेटी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। फर्स्ट ऑफ ऑल ये किसके अंडर फंक्शन करती है, याद रखेंगे मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर नहीं है, ये किसके अंडर आती है, ministry of environment forest and climate change. पहला क्वेश्चन तो आपका यही हो गया कि ये जो कमेटी है ये कौन सी मिनिस्ट्री के अंडर फंक्शन करती है। अब ये किसके लिए रिस्पॉन्सिबल है? हमारे इंडिया में अगर माइक्रो ऑर्गेनिजम्स का लार्ज स्केल यूज़ करना है तो उसके केस में जो अप्रेजल है, जो रिसर्च है या किसी भी तरह का इन्वायरमेंटल एंगल के पर्सपेक्टिव में अप्रेजल कौन देता है? जेनेटिक इंजीनियरिंग अप्रेजल कमेटी। जहाँ पे भी लार्ज स्केल यूज़ हो रहा है किसी भी तरह के हजार्डस माइक्रो ऑर्गेनिज्म का, तो वहाँ पे ये कमेटी आ जाएगी। इंडिया के अंदर जेनेटिकली इंजीनियर्ड ऑर्गेनिजम्स को रिलीज़ करना है या नहीं, इन प्रोडक्ट्स को एनवायरनमेंट में लेकर आना है या नहीं, इसके लिए भी अप्रेजल कौन देता है? ये कमेटी देती है। It is chaired by a special secretary और additional secretary of Ministry of Environment and Forest and Climate Change, क्योंकि किसके अंडर आता है? इसी मिनिस्ट्री के अंडर आता है। And it is co-chaired by a representative of Department of Biotechnology. अब देखो बायोटेक्नोलॉजी का इशू है तो it is co-chaired by a representative from biotechnology department. ठीक है जी, तो ये कुछ की पॉइंट्स आपको जीएम मस्टर्ड के बारे में पता होने चाहिए। मूविंग अहेड, हमारा जो अगला आर्टिकल है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ पे हम बात कर रहे हैं कि 2023 के लिए जो अवार्ड्स दिए गए हैं स्वच्छ सर्वेक्षण अवार्ड्स, वो किन्हें दिए गए हैं, इंडिया के ऐसे कौन से सिटीज़ हैं which are the cleanest. तो यहाँ पे याद रखिएगा, हम हमारे पास दो ऐसे कंट्रीज़, दो ऐसे सिटीज़ हैं इंडिया के जो कि टॉप पे पहुँचे हैं, which is Indore and Surat. Indore and Surat are the cleanest cities in our India. ठीक है, और इसके बाद आ जाता है नवी मुंबई, ग्रेटर विशाखापट्टनम एंड भोपाल। ये इंडिया के ऐसे टॉप फाइव आप कह लीजिए कि सिटीज़ हैं जहाँ पे टॉप में तो दो ही दो ही सिटीज़ आ जाते हैं, Indore and Surat, followed by Navi Mumbai, Greater Visakhapatnam and Bhopal. ठीक है, इसी के साथ साथ स्टेट्स को भी रैंक किया गया है। तो जब स्टेट की रैंकिंग देते हैं तो cleanest state is Maharashtra, followed by MP, Chhattisgarh, Orissa and Telangana. ठीक है, Maharashtra, MP, Chhattisgarh, Orissa and Telangana, these are the state ranking of the cleaning cleanest states. इसके अलावा आपके पीटी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। देखो 2023 का थीम था वेस्ट टू वेल्थ, ठीक है, वेस्ट टू वेल्थ, और इस साल 2024 का थीम है reduce, reuse and recycle, the three R's. ठीक है, अच्छा ये तो हमने देख लिया कि टॉप सिटीज़ कौन सी हैं और स्टेट्स कौन सी हैं। इसके अलावा एक और कैटेगरी आती है कि ऐसी सिटीज़ जहाँ पे पॉपुलेशन वन लाख से ज़्यादा है, तो उन उस कैटेगरी के अंदर greater Visakhapatnam, Bhopal, Vijayawada, New Delhi, Tirupati, greater Hyderabad और पुणे, ये वो टॉप परफॉर्मिंग सिटीज़ हैं। इसके अलावा ऐसी सिटीज़ जहाँ पे वन लाख से पॉपुलेशन कम है, वहाँ पे महाराष्ट्र का ससवाद, लोनावाला और छत्तीसगढ़ का पतन आ जाता है। ये टॉप थ्री सिटीज़ आती हैं जहाँ पे एक दस एक लाख से पॉपुलेशन कम है।
फिर जब कंटोनमेंट बोर्ड्स की बात आती है तो सबसे ज़्यादा क्लीनेस्ट है महाओ कंटोनमेंट इन मध्य प्रदेश, ठीक है। और वाराणसी और प्रयागराज को, जो कि यूपी में है, इन्हें अवार्ड्स मिला है for the cleanest Ganga towns in India. And lastly Chandigarh को अवार्ड मिला है for the safest city for sanitation workers. Sanitation workers के लिए सेफेस्ट सिटी कौन सी है? चंडीगढ़। तो ये कुछ की पॉइंट्स हैं इस पर्टिकुलर अवार्ड्स के। अच्छा, अब एक छोटा सा बेसिक भी आप यहाँ पे देख लीजिए। कुछ चीज़ें आपको पता होनी चाहिए कि ये जो स्वच्छ सर्वेक्षण अवार्ड्स हैं इसके फीचर्स क्या हैं। सबसे पहली बात, इनकी शुरुआत हुई थी 2016 में। अब इंडिया में क्लीनलीनेस का सर्वे करना ये वर्ल्ड का लार्जेस्ट अर्बन सैनिटेशन और क्लीनलीनेशन you know सर्वे है। इससे क्या है कि अब देखो सिटीज़ के बीच में, स्टेट्स के बीच में एक कंपटीशन यहाँ से आता है कि उन्हें अपनी सिटीज़ को और क्लीन करना है और दूसरी सिटी को डिफीट करना है। तो इससे एक कंपटीशन आता है, एक हेल्दी कंपटीशन आता है। ये जो सर्वे है, ये जो अवार्ड्स हैं, ये स्वच्छ भारत मिशन के अंडर दिए जाते हैं। The main mission over here is Swachh Bharat mission and urban, क्योंकि हम सिटीज़ की बात कर रहे हैं। सो, यहाँ पे सिटीज़न की पार्टिसिपेशन को इनकरेज किया जाता है। आ, लोगों में अवेयरनेस जनरेट करने की कोशिश है कि किस तरह आपस में मिलकर वो अपनी सिटीज़ को, अपने टाउन्स को क्लीन कर सकते हैं और एक बेटर प्लेस बना सकते हैं। इसकी जो नोडल मिनिस्ट्री है that is ministry of housing and urban affairs, ठीक है। अब यहाँ पे मिशन आता है हमारा स्वच्छ भारत मिशन 2.0। हम 2.0 इसलिए कह रहे हैं क्योंकि हमारा जो पहला फर्स्ट फेज था स्वच्छ भारत मिशन अर्बन का, इसे एक्सटेंड किया गया, इसे कंटिन्यू किया गया और इसका नाम रखा गया स्वच्छ भारत मिशन 2.0। ये हमारे 2021 और 22 के बजट में इस मिशन को फर्दर कंटिन्यू किया गया था। तो यहाँ पे गवर्नमेंट की कोशिश क्या है कि स्पेशली जब हम वेस्ट की बात करते हैं, डिस्पोजल की बात करते हैं, तो हम उसको सबसे पहले तो सेफली कंटेन कर सकें, उसकी ट्रांसपोर्टेशन सेफली हो सके एंड जो फीकल स्लज है उसका सेफ और डिस्पोजल हो सके। एंड सिमिलरली जो स्टीपेज टॉयलेट से आती है तो सेफ डिस्पोजल इसका हो पाए। और इसको इम्प्लीमेंट किया जा रहा है, um, 2021 से 2026 तक, uh, 6 साल का हमारे पास ये ड्राइव है। एंड यहाँ पे कौन-कौन से फैक्टर्स आ जाते हैं? सबसे पहले जो गार्बेज है उसकी सोर्स पे ही सेग्रीगेशन होनी चाहिए। होता है ना, गीला कूड़ा अलग, सूखा कूड़ा अलग, डिग्रेडेबल एक तरफ, नॉन डिग्रेडेबल एक तरफ, तो सेग्रीगेशन सोर्स पे ही होनी चाहिए। और जो सिंगल यूज़ प्लास्टिक है उसका यूज़ रिड्यूस हो जाए, एयर पोल्यूशन कम हो जाए, और जो वेस्ट मैनेजमेंट है जो कंस्ट्रक्शन एक्टिविटीज़ से होता है, कहीं पे कोई डिमोलिश कर रहा है किसी बिल्डिंग को, तो उसको इफेक्टिवली मैनेज किया जा सके। और साथ ही में हमारे पास बायो रेमिडिएशन, अ, प्रोसेस हो जहाँ पे भी कोई डंपिंग साइट्स हैं वहाँ पे।
तो इस मिशन में जितना भी वेस्ट वाटर आता है, यहाँ पे तो ये आइडिया है कि उस सारे वेस्ट वाटर को प्रॉपरली ट्रीट करना चाहिए इससे पहले कि उसी किसी वाटर बॉडी के अंदर रिलीज़ किया जाए। ठीक है, तो ये कुछ ऑब्जेक्टिव्स हैं आपके स्वच्छ भारत मिशन के और जिसके थ्रू हमारे पास ये अवार्ड्स आते हैं। आगे बढ़ें तो हमारे पास अगला आर्टिकल इंटरनेशनल रिलेशंस पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे हम इंडिया और हमारे एक नेबरिंग कंट्री की बात कर रहे हैं which is Maldives. Now as we are seeing कि हमारे रिलेशंस थोड़े से स्ट्रेन होते जा रहे हैं, there are so many ongoing issues which are going on. सबसे पहले तो करंट इशू की अगर हम बात करें, that is the Lakshadweep issue. देखो हुआ क्या, हमारे prime minister Lakshadweep island visit करते हैं और ये कंट्रोवर्सी की शुरुआत होती है। वो कैसे? मालदीव्स के तीन डिप्टी मिनिस्टर नेगेटिव कमेंट्स करना शुरू कर देते हैं about India and about our prime minister who visited Lakshadweep recently, जहाँ से ये पूरी की पूरी कंट्रोवर्सी शुरुआत होती है। इसमें इंडिया में इसे लेकर बहुत क्रिटिसिज्म किया गया और बहुत सारे सेलिब्रिटीज़ ओपनली आकर उन्होंने ये कहना शुरू किया कि इंडिया के जो डोमेस्टिक टूरिस्ट स्पॉट्स हैं, डेस्टिनेशंस हैं, हमें उन्हें एक्सप्लोर करना चाहिए rather than going to Maldives. हालांकि मालदीव्स गवर्नमेंट ने उन तीनों डिप्टी मिनिस्टर्स को सस्पेंड कर दिया है, बट स्टिल एक ये जो कंट्रोवर्सी यहाँ से इग्नाइट हो गई है वो उस लक्षद्वीप इशू से जुड़ी है। और सिर्फ यही इशू नहीं, देखें जब से हमारे पास मालदीव्स के अंदर न्यू गवर्नमेंट आई है, न्यू प्रेसिडेंट आए हैं, एक सॉवरेनिटी और सिक्योरिटी का डिलेमा मालदीव्स फेस कर रहा है। एक तो सबसे पहले तो शुरुआत क्या हुई कि वहाँ पे जो इंडिया की मिलिट्री प्रेजेंस थी उससे मालदीव्स को प्रॉब्लम होनी शुरू हुई और उन्होंने रिक्वेस्ट किया कि भाई जो इंडिया के जो मिलिट्री पर्सोनल्स मालदीव्स में हैं उनको विड्रॉ किया जाए वहाँ से। ठीक है, फिर वहाँ पे हमने देखा कि एक इंडिया आउट कंपेन जो है उसे बहुत वहाँ पे बूस्ट किया गया, जिसमें देखा, जिसमें मालदीव्स के सेक्शन का ये मानना है कि, अम, इंडिया आ, का इन्फ्लुएंस मालदीव्स में नहीं होना चाहिए। लेकिन इससे क्या है कि इंडिया एक ऐसा पार्टनर कंट्री था मालदीव्स का जो मालदीव्स को एक रीजनल सिक्योरिटी बेनिफिट देता था। हमारा मालदीव्स के साथ एक ट्राइलेटरल मैरीटाइम सिक्योरिटी कॉरपोरेशन भी है जिसमें, अ, इंडिया, मालदीव्स और श्रीलंका, ये तीन कंट्रीज़ यहाँ पे प्रेजेंट हैं। ये 2011 में इस्टेब्लिश किया गया था अबाउट मैरीटाइम सिक्योरिटी। लेकिन अब उसी के साथ इंडिया आउट कंपेन जो हुआ है ये एक डिलेमा शो करता है of sovereignty and security in Maldives. फिर हमने एक और चीज़ देखी कि एक हाइड्रोग्राफिक सर्वे होना था इंडिया और मालदीव्स के बीच में। इंडिया ने ये सर्वे कंडक्ट करना था मालदीव्स के लिए, मालदीव्स के वाटर्स के लिए, और जो डाटा यहाँ से आता, जो इन्फॉर्मेशन यहाँ से आता, उसे सिविलियन और मिलिट्री पर्पस के लिए यूज़ किया जाना था। लेकिन इसे भी उन्होंने रिवोक कर दिया। और फिर इस रीजन में चाइना का जो फैक्टर है ये बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है।
मालदीव्स कह लीजिए कि एक इंपॉर्टेंट पर्ल बन गया है चाइना का स्ट्रिंग ऑफ पर्ल्स के अंदर, और मालदीव्स में चाइना बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट भी कर रहा है थ्रू their BRI। और इवन 2017 में Maldives entered into free trade agreement with China and कहीं ना कहीं इससे भी इंडिया और मालदीव्स के रिलेशंस में एक सेटबैक आया था। तो चाइना की प्रेजेंस मालदीव्स में ये भी एक बड़ा हमारा पॉइंट है जिससे कि जो रिलेशंस हैं इंडिया और मालदीव्स के वो स्ट्रेन हुए हैं। Lastly we can talk about कि 26 जनवरी की परेड में जो टैबल्यू सिलेक्शन होता है वो किस तरह होता है, ठीक है। तो ध्यान से सुनेंगे। हमारी डिफेंस मिनिस्ट्री ने प्रपोज किया है कि रिपब्लिक डे परेड में जो टैबल्यू सिलेक्शन होता है इसमें तीन साल की रोटेशन का प्लान होना चाहिए। तो हर स्टेट की बारी तीन साल के बाद आएगी, तो तीन साल का रोटेशन प्लान। 2024 ये जो 26 जनवरी की परेड होने वाली है इसका थीम क्या है? इसका थीम है Viksit Bharat, which means developed country, developed India, and Bharat लोकतंत्र की मातृका, India is the mother of democracy, ठीक है। अब टैबल्यू सिलेक्शन होता कैसे है, ध्यान से सुनेंगे। ये selection process ministry of defence carry out करता है। इसके लिए मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस एक एक्सपर्ट कमेटी बनाती है जिसमें प्रोमिनेंट लोग होते हैं आर्ट से, कल्चर से, अलग अलग तरह के आर्किटेक्चर, पेंटिंग। ये क्या करती है एक्सपर्ट कमेटी, ये टैबल्यूज़ की शॉर्ट लिस्टिंग करती है। ये मीटिंग्स करते हैं और सिक्स टू सेवन राउंड्स होते हैं जिससे कि शॉर्ट लिस्ट किया जाता है कि इस साल 26 जनवरी की परेड में कौन से टैबल्यूज़ आएंगे, ठीक है। अब सबसे पहले क्या होता है कि जो ये कमेटी है इसके पास जो टैबल्यू है वो अपने स्केचेस और अपने डिज़ाइंस जो हैं वो सबमिट करते हैं एंड कमेटी उसको लेकर अपनी सजेशंस देती हैं कि वो क्या मॉडिफिकेशन कर सकते हैं, क्या चेंजेस कर सकते हैं। सबसे पहले ये डिस्कशंस होती हैं। उसके बाद एक थ्री डायमेंशनल मॉडल जो है वो रखा जाता है एक्सपर्ट कमेटी के सामने फॉर the final selection, ठीक है। और फाइनल सिलेक्शन डिपेंड करती है कि उस पर्टिकुलर मॉडल का, उस टैबल्यू का विजुअल अपील क्या होगी, इसका मासेस पे इम्पैक्ट क्या होगा और ये क्या आइडिया और ये क्या थीम यहाँ पे शो कर रहा है, ठीक है। ये कुछ इस तरह से टैबल्यू सेलेक्ट होते हैं। और हमारे जो टैबल्यू के अराउंड जो मॉडल्स आते हैं, जो परफॉर्मर्स आते हैं, उनको भी बहुत सारी गाइडलाइंस दी जाती हैं। जो टैबल्यू है उसमें आ, किसी भी तरह का लोगोज़ जो हैं वो अलाउड नहीं होते, सिर्फ स्टेट का नाम या फिर यूटी का नाम वहाँ पे लिखा होना चाहिए। और एक चीज़ और है, जो स्टेट्स का नाम है वो फ्रंट में हिंदी में लिखा होता है और बैक साइड पे इंग्लिश पे लिखा होता है। और इस टैबल्यू के साइड में जो रीजनल लैंग्वेज है उसके थ्रू अपना जो स्टेट का नाम है, यूटी का नाम है, वो लिखा जा सकता है। फिर जो नंबर ऑफ परफॉर्मर्स एक ट्रेलर पे होते हैं, they should not be more than ten percent, ठीक है। जो जो उस पर्टिकुलर ट्रेलर के ऊपर है। और जो अलॉन्ग the टैबल्यू जो आसपास जो परफॉर्म करते हैं तो ये दस से ज़्यादा नहीं होने चाहिए, ठीक है। तो ये कुछ हमारे पास गाइडलाइंस आती हैं। So that is all for this video. आज की इस वीडियो के लिए इतना ही। I hope you enjoyed this session. That is all for this video. Thank you so much for watching.